आज हम बात करेंगे होंडा के एक्टिवा 6G के बारे में जैसे कि आप जानते हैं कि होंडा के एक्टिवा 6G बिस SIX में आ गई है इसमें आपको दो मॉडल देखने को मिलता है स्टेंडर और डिलक्स इसके हैं आपको कैस्ट प्रक्राइब क्या पड़ेगी लोन पर क्या रही साधी बते आपको बताएंगे आई ये उससे पहले जान लेता हैं खासेत हमें क्या देखने को मिलती है जोस्तों आपको मिलते हैं एक्टिवा की 6G मैं 110 cc का c in ghen आपको देखने को मिल जाता है माइलेज की बाहथ करेंगे इस गाडी के दोस्तो वो Canadian sommes की स्ट्राटरिंग के बाद करींगे की क Northwest itself अपको धूनों का शीट मैटल के टुबले स्टार का आपको आप्शन देखने को मिलेगा मीटर आपको मिलेगा अनलोग क्योंकि दोस्तों आपको बता दें अगर आप लेते हैं डिलेक्स वाली मॉडल उसमें आपको अनलोग और डिजिटल का कॉम्बिनेस्थन आपको देखने को मिलेगा लेकिन इस standard map आपको pure analog meter ही देखने को मिलेगा बात करें गाड़ी की speed के बारे में इस गाड़ी दोस्तो 0-60 की speed पकड़ती है 10.55 सेकंड में आईए बात करते हैं इस गाड़ी कीमत क्या रहेगी location मैंने लिया है बहराईज जिले की अगर आप लेते हैं इस गाड़ी को भाराईज से तो आपको पड़ेगी एक showroom कीमत 64,627 रुपए आर्टी और बान डोटेक्स आपको देने में पड़ेंगे 7,960 रुपए तक की insurance के आपको पड़ेगी कीमत 5,900 रुपए on-road कीमत आपको पड़ेगी Activa 6G BS6 की 78,500 रुपए से लेकर 80,000 रुपए तक की बीच जैसे की दोस्तों मैं आपको पता है प्राईज रेंज तो आपको बता दे इसी के बीच आपको गाड़ी देखने को मिलेगी कीमत इसे बाहर जाने वाली नहीं है लेकिन फीच चीमत आपको लगभग से यही देखने को मिलेगी तो क्यासosp कीमत आपकी यह हुगई अगर अप लेते हैं इसे लौन पे करते हैं 27,000 रुपए तक की डॉन पेमेंट और अगर on-road कीमत रहेगी 78,500 रुपए तब आपको लगखक से लोग नमांट लेना पड़ेगा 15,200 रुपय का कहते हैं कि 30 महीने कंतर आपको इस गाड़े की EMI पेमेंट कर देनी है बैंक के फिर फाइनेस कंपनी डेट और फिंटेस्ट अगर है कि 11% तो आपकी हर महीने की किस्त निकल कराएगे 2180 रुपय तो आगात है आपका मेरे वाले चैनल में कार और वाइक के बारे में सही कीमत और उसकी सही जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को और साथ इस बिल आइकन पर जरूर प्रेस करिए यानि कि 27,200 रुपय डॉन पेमेंट करने के बाद अगले 30 महीने तक आपको हर महीने पेमेंट करने पड़ी की 2180 रुपय तब याड़ी आपकी हो जागी और लोन के अमान दुस्तों पूरी हो जाने के बाद से आप फाइनेस कंपनी से एनोसी जरूर ले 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 और ताकि इंसे और हुझे कि आप उस गाड़ी के अब असली ओनर है तो यह थी होंडा एक्टिवर 6G BS6 की स्पेसिफिकेशन इस स्टेंडर्ड वाली मॉडल की और साथी हमने जाना है कैस पर कीमत और लोन पर कीमत क्या रहेगी वीडियो आपको पसंद दहें कि लाइक करना सेर करना तो बनता है सब्सक्राइब करकर रखी कर चैनल को ऐसे ही वीडियो समय साब पाने के लिए धन्यवाद